Study IQ IS, अब तयारी हुई, अफोर्डबल हम लोग कुछ miscellaneous conventions की बात करेंगे, आप जानते हैं कि पिछले कुछ sessions में, जब से TCP series हुआ है, if I'm not wrong, 6 lectures आयेंगे, 6 lectures में हम लोगों ने nuclear conventions, nuclear treaties, nuclear protocols के बात की हैं, in general हम लोगों ने earth-based treaties conventions की बारे में बात की हैं, और मैंने आपको बताया था, most important reason why I started TCP, क्योंकि treaties, conventions, protocols बहुत जरूरी हो जाते हैं, environment के दिश्टिक कोन से, और इसलिए आपने देखा होगा, पिछले 2-3 classes में हम लोगों ने continuously environment-based TCP के ओपर focus किया हुआ है, और आज भी हम लोग इस miscellaneous discussion में फिर से environment के ओपर ही focus करने वाले हैं, जहां पर हम लोग कुछ अलग-अलग regions के बारे में बात करने वाले हैं, कुछ conventions हैं, which are very specific to different regions, तो आज हम लोग उसके बारे में discussion करने वाले हैं, और बहुत सारे conventions, बहुत सारे protocols में United Nations का का काफी योगदान रहा है, तो आज के discussion से students किस particular data को ग्यादर करेंगे, सबसे पहले मैं आपको यह बताऊँगा, आपको ध्यान रखना है कि convention क्या है, convention कहां sign हुआ है, specific city में sign हुआ है, तो city कहां पे आती है, क्योंकि उससे जुड़े सवाल आ सकते हैं, मैंने आपको बताया कि convention का नाम या फिर convention की city और उस country का नाम आपको पूचा जा सकता है, या फिर convention किस चीज से connected है, फॉर इंस्टेंस, मिनामाटा convention and news किस चीज से connected है, mercury poisoning से connected है, तो आपको convention समझना है, convention की city को समझना है, convention की उद्देश को समझना है, कई बार you don't need the contracting parties, क्योंकि convention में normally, या फिर convention, treaties, protocols में, बहुत सारी parties होते हैं, अब कुछ-कुछ conventions में 190 countries होते हैं, आज जो हम लोग region specific बात क तो उसके उपर आपको focus नहीं करना है, लेकिन उस चीज का क्या development हुआ है, उस चीज के उपर, किन areas के उपर हमें focus करने की ज़रूरत है, current affairs में अगर इन चीजों से जुड़ी भी कोई चीज आएगी, तो आपको उसको ध्यान रखना है, तो इस background के साथ चलिए, शुरू करत है the penultimate class of PCP, treaties, conventions and protocols, पहला convention है, बमाको convention, I hope you have heard of this, बमाको convention is quite famous, अब सबसे पहले, आपको ध्यान दें, बमाको convention, यह बमाको क्या है, बमाको एक city है, city आती कहा है, city आती है in Mali, please remember, बमाको is in Mali, अब दूसरा, बमाको convention के लिए, माली मतलब आफरिका से connected रहेगा, इस convention की जरूरत क्यों पड़ी, देखिया, आपको याद होगा, हम लोगों ने पहले environment से जुड़ी वी convention की बारे बाग के था, बेजल convention, I hope you remember, बेजल कहां पे आता है, Switzerland में आता है, बेजल convention किस चीज़ से connected है, बेजल convention is connected to the hazardous material, hazardous material के transport से जुड़ा हो, यानि कि waste स मैंने आपको बताया था, कि एक समय था, जब developed countries अपने यहाँ पे सारी चीज़े करेंगे, अपने यहाँ पे development करेंगे, लेकिन कुड़ा कच्रा दूसरों की जगब जाके फेकेंगे, मैंने आपको बताया था, not in my backyard movement, जो ironically, US में ही शुरू हुआ था, which became very prominent with respect to the transport of hazardous or the other wastes, तो निम्भी मूमेंट जो शुरू हुआ था, निम्भी मूमेंट की वैसे क्या हुआ, develop countries अपना कुड़ा कच्रा नहीं फेकेंगे, least developed countries में, लेकिन आप जानते हैं कि बेजल कन्वेंशन में जो प्रोटोकॉल्स भी आय थे, लेटर आ, उसमें भी compensation की बात की गए थी, of course, liability है, लेकिन liability की साथ compensation भी होगी, यानि कि अगर आप कूड़ा कच्रा फेक भी रहो, तो least developed countries हो, अगर पैसों की जरूरत है, तो can they accept it, तो इस तरह की चीज़ा जरूर थी, हम लोगों ने बात किया था, बेजल कन्वेंशन की बारे में, और बेजल कन्वेंशन की इस weakness की है, ध्यान रखियेगा, बमाको कन्वेंशन इंक्लूड्स रेडियो अक्टिव वेस्ट, हम लोगों ने बात किती बेजल कन्वेंशन में, रेडियो अक्टिव वेस्ट को वो चंसिडर नहीं कर, तो बमाको कन्वेंशन can be considered as the continuation or rather a stronger version of बेजल कन्वेंशन, तो बेजल कन्वे के बाद भी, उसके प्रोटोकॉल के बाद भी, कई सारे developed countries अपना कूड़ा, कच्रा हजार्डर वेस्ट, लीस्ट डेवलप कन्वेंशन को भेज रहे थे, अब इसको रोकने के लिए बमाको कन्वेंशन आया, जहां पे वही लोग, यानि कि African countries नहीं मिलके और और भी strong measures प्रोबो कॉला के से Ivory Coast का, जहां पे developed countries ने अपना कूड़ा, कच्रा वहाँ फेका था, जिसकी वज़े से, adverse consequences हुए थे in countries में, यह highlight हुआ उसके बाद, बमाको कन्वेंशन के लिए, आफरिकन देश साथ में आया, और 1998 में इसको enforce किया, अब सवाल उठता है, सर इस बमाको क इस बमाको कन्वेंशन is more or less very similar to Basel Convention, यानि कि बमाको और Basel में ज्यादा कुछ एंतर नहीं है, लेकिन आपको बस ये ध्यान रखना है कि बमाको कन्वेंशन is much stronger than the Basel Convention, यहां पे कोई भी import-export होती है, हजारो स्वेस की बहुत लंबी list है, इसके अंदर radioactive material को भी include किया गया है तो एक चीज है, बमाको कन्वेंशन, it is based very similar to the Basel Convention, बट it is much more stronger than the Basel Convention, यानि कि यहां पे जो list है, list of waste materials ये भी एक लंबी list है, इसके अलवा यहां पे prohibit करते हैं, ocean में कुडा कच्रा फेकना, inland water dumping को भी ये लोग रोकते हैं, इसके अलवा environmental impact assessment के measure से बहुत सारी चीज़े आई ये बमाको कन्वेंशन के अंडर, शुरुवाती दोर में जब ये आया था, 1991 में इसको finalize किया गया था, it was signed, but 7 साल बाग ये force में आया, क्योंकि जो भी requisite ratification थी, वो आचुकी थी, 1991 में finalize किया, पहले केवल 12 countries थी, African Union, या फिर मैं कहूंगा, African organization जो पहले था, उसकी 12 countries थी, उसके बाद धीरे-धीरे लोग यहाँ पे join होते हैं, आज यहाँ पे 29 signatories हैं, और 25 parties हैं, मतलब 29 countries ने sign किया है, 25 party ने इसको ratify किया है, इसको धान रखना है आप, जब भी हम कहें कि इसके signatories, कितने हैं, signatories ज्यादा है, parties कम हैं, क्यों इन parties ने ratify किया, यानि कि 4 countries हैं, जिन् बमाको कन्वेंशन के बारे, बमाको कन्वेंशन के बाद, let us move ahead and talk about another convention, एक रीजन से, अब आपको ध्यान रखना है, बमाको कन्वेंशन connected to Africa, अब यहाँ पे entire African region, I would say 50-55 countries में से, almost 29 countries signatories थे, almost entire African continent would be covered, क्योंकि LDCs में कूडा कचरा फेकना नहीं चाहिए, इसलिए convention है, नेक्स्ट, कारपाथियन convention, अब कारपाथियन convention किस एरिया से connected है, it is connected to the Carpathian region, अब यह कारपाथियन क्या है, सी कारपाथियन और mountain range, तो आपको ध्यान रखने कभी कभार, इस पे भी सवाल आ सकते है, कारपाथियन convention में वो कंट्रीस है, जहां पे आपको कारपाथियन mountain region मिल और इसका उद्देश कहा है? Of course, environment से चुड़ा हो है, यानि कि sustainable development हो इस पर्टिक्लर रीजन में और जो भी environmental problem से, जिसकी pollution की problem है, over exploitation की problem है, उस चीज़ को रोक है, यानि कि protection of this particular region, अब यह जो करपाथियन region है, यह कहां प्याता है, कौन-कौन कंट्रीस में इंप्रूड है, कारपाथियन region में, जहां पर मैंने आपको बताए कि this is a mountainous region, it includes seven countries, seven countries are Czech Republic, Hungary, Poland, Romania, Serbia, Slovak Republic, Slovakia and then Ukraine, 2003 में इस convention को, it was open to signature, तीन साल बाद it came into force, अब इनका उद्देश क्या है, यह जो पार्टी से साथ पार्टी, इन्होंने common vision बनाया है, जहां पर यह लोग मिलकर, comprehensive policies बनाते है for the entire कारपाथियन mountain region, ताकि इसकी pristinity maintained रहे, इसको protect करें सो conserve करें, और इनके बहुत सारे partners है, अगर हम लोग बात करें, यह कारपाथियन convention एक बहुत ही important platform बनाता है, क्योंकि यहां पर mostly मैं कहूंगा Eastern Ukrainian countries है, जो दूसरे countries को भी साथ मिलाते हैं, तो it is a multi-sectoral platform for bringing people together, European Union के नेशनल गवर्मेंट से, United Nations भी यहां पर साथ में आता है, क्यों? To protect the कारपाथियन region, अब यह कारपाथियन region कहां प्यारता है, थोड़ा सा जोगरफी की त्यारी करते हैं, कारपाथियन convention is connected to कारपाथियन region, कारपाथियन region is this region, कारपाथियन mountain, यहां पे छोटा सा region आपको दिख रहा होगा, predominantly मैं कहूंगा, it covers most of the eastern European countries, जो first while जो USSR के भाग रहे थे या फिर USSR के sphere of influence में थे, तो आप देख सकते हो, this is the mountain range, let me just draw the mountain range, कुछ इस तरह से इस mountain range की diagram है, right, ठीक है, this is the कारपाथियन mountain range, और अगर आप देखेंगे, countries, Hungary के उस तरफ, Hungary के eastern side में, आपको, you can see, Poland है, Ukraine है, Romania है, Czech Republic, यह सारे countries में स्लोवाकिया, यहां पे मिलते हैं आपको, और कारपाथियन जो mountain range है, यहां पे तीन regions है, first region, the western कारपाथियन region, eastern कारपाथियन region, and then southern कारपाथियन region, यह shape है कारपाथियन mountains का, अब कभी कबार, कारप अब कर लेते हैं, कारपाथियन mountains कहां पे मिलते हैं, it basically forms an arc, I would say, in the central Europe, central and eastern Europe, to some extent, eastern Europe, mostly central Europe, आप कह सकते हो, जैसे कि मैं आपको diagram दिखा है, अगर आप इस तरफ जाओगे, तो you will see the erstwhile states, only जैसे Ukraine, पहले USSR का भाग था, Moldova हो गया, दूसरे भी countries, लेकिन यह countries भी sphere of influence जरूर थ है सकते, not eastern पर से, ठीक है, अब कौनसी कौनसी countries आती है, Czech Republic, 3% mountain range in Czech Republic, इसके अलावाद there is Austria, Slovakia है, Ukraine है, Romania, Serbia, Poland, तो ये सारी countries में आपको ये mountain range मिलता है, इसमें सबसे highest mountain peak, या फिर mountain range कौन सा है, it is Mount Tatra, right, Mount Tatra, Mount Tatra की height approximately 2,600 meters है, अगर आप देखो, Mount Tatra, यहाँ पे 2,654 meters, I hope you can see, कि यहाँ पे, you can see, this is the Mount Tatra, lower Tatra साब को दिख रहा है, 2,654 meters है, इसके height, compared to Everest, I would say, 1,4, Mount Everest, 8,000 meter के भी उपर है, कि मालेयस में जो आता है, यहाँ पे 2,614 meter है, Mount Tatra, the highest mountain in the Carpathians, clear, Carpathian convention and the Carpathians, right, let's move on, आगे बढ़ते है, आगे फिर से एक रीजन के बारे में बात करते हैं, now this time we'll talk about the Alpine convention, Alpine, अब Alpine convention is connected to which particular region, it is connected to the Alps, अब सवाल उठता है, Alps कहा आते हैं, Alps आपको मिलते हैं, यूरप में, जहाँ पे हम लोगों ने Carpathian देखा, उससे थोड़ा सा वेस्टन साइड में चलीजेगा, Alps, the French Alps, so Alp mountain is in Europe, European mountain range है, ठीक है, अब इन्होंने convention बनाया, for sustainable development, again, Alps में भी, यूरोप में आप देख सकते हो कि, बहुत ज्यादा industrial development हुई थी, industrial revolution यहीं से शुरू हुआ तो, although UK से शुरू हुआ तो, उसके बाद में, the central was Europe itself, तो वहां से, जिस तरह की pollution हो थी, जिस तरह की problems हो थी, उससे बचाने के लिए, Alps को अच्छे से बचाने के लिए, Alps का environment प्रोटेक्ट करने के लिए, इन्होंने एक treaty बनाई, अफर एक convention लाया, that is Alpine Convention, एक framework convention एक agreement लाया, जहां पर European Union भी भागे, अभी फिलाल European Union is also the party, 1991 में इसको finalize किया गया था, कुछी साल बाद European Union की शुरूआत भी हुई थी, मैं कहूंगा, तो EU is a member, इसके अलवा 8 states है, 8 राज हैं, जहां से, जहां पर आपको Alps मिलते हैं, although specifically 7 Alpine states कहा जाते हैं, बट यहां पर 8 members है, totally, Austria, Germany, France, Italy, Lichtenstein, Monaco, Slovenia और Switzerland, ठीक है, Convention finalize किया था, 1991 में, और it entered into force in 1995, इनका उत्देश है, Alps को protect करना, अब यह Alps कहां पर आते हैं, this is the Alpine range, यहों कि आपको दिख रहे हैं, मैंने आपको बताया था, आप थोड़ा सा, इस तरफ मूँ हो जाओगे, आपको मिलेंगे, मोनाको में आपको मिलेंगे, Switzerland में आपको मिलेंगे, Lichtenstein, you'll find here, Germany, the Bavarian Alps, you'll find here, right, तो अलग अलग कंट्री से हैं, यहां पर इंक्यूर, clear, अब जब हम लोग Alps की बात करते हैं, थोड़ा सा हमें यह भी जानना चाहिए, Alps actually, are the highest mountain range in Europe, in fact, कई लोग, जो कहते हैं, हम लोग mountain ranges की जब बात करते हैं, मालेयन mountain range उसके आगे continuation करते हैं, Central Asian region, then the Central European region, and now the proper Europe, जो mainland Europe है, वहां पर, तो mountain range continuation हम लोग कहते हैं कही बार, I hope that you have known this thing from geography, right, तो Alps में, कितना stretch होता है, Alpine stretch है, approximately 1200 km का, across 7 Alpine countries, 7 Alpine countries यह है, France, Switzerland, Italy, Lichtenstein, Austria, Germany, Slovenia, please remember this, ठीक है, अब Alps में, सबसे highest mountain range कौन सा है, सबसे highest mountain range नेंचे, Mont Blanc, Mont Blanc आपको, let's see, you can see, find, yeah, Mont Blanc, आपको France और Italy के border पे मिलता है, you can see here, I hope you can see, Mont Blanc, 4807 meters, तो Mont Blanc, France और Italy के border पे आपको मिलता है, तो majorly आपको यह France में आता है, इतली के साथ भी यह connected है, यह mountain range है, highest peak is Mont Blanc, 4800 meters approximate, clear, right, तो हम लोग ने तीन discussion किये, बमाको convention, कहां से बमाको, माली, कारपाथियन convention connected to the कारपाथियन region, अलपाइन convention connected to the Alps, ठीक है, चली, आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले आपको ध्यान रखना है, प्लीज रिमेंबर दिस, अभी भी अगर आप सोच रहे हैं, कि यार मैं इस प्रोग्राम में, इस प्रोग्राम को जॉइन करूँ या नहीं करूँ, अगर आपने किया है, तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर आपने नहीं किया है, और मैं कहता हूँ कि आपकी बस अप्रोक्सिमेटली एक हफ्ता, दो हफ्ते का टाइम पिरेड जरूर है, एक हफ्ता है, बिल्कुल कि थोड़ा सा आप डिले भी करें, सोच भी रहे हैं, तो I would say finalize it as soon as possible, क्यों? क्योंकि this is the most comprehensive program that is there, comprehensive and affordable program, यह पूरा program आपको मिलेगा 18999 में और अभी तो आपको 24 महिनों की validity मिल रही है, अगर आप 6 तारीक तक इसको finalize करो, यानि कि 2023-2024 के त्यारी करें, उसके लिए काफी फायदे मन रहेगा, इस दी मोस्त कॉम्प्रेहेंसिव प्रोग्राम वाई, यूल गेट everything at this particular price, complete package, 900 hours plus live classes आपकी चलेंगी, इसके अलाबा, you have prelims test series included in this itself, one-to-one mentorship मिलेगी, एक mentor आपके साथ रहेंगी from day one itself, इसके अलाबा, you have group mentorship program, group mentorship में, retired bureaucrat, IS officer Anil Sorup sir, is leading the group mentorship, right, so you can interact with them, you can interact with the current bureaucrats also, I am quite sure कि आपने जरूर वीडियो देखा होगा हमारा, जो bureaucrats आय तक चिनो नोने interaction कीती हमारे students के साथ, इसके अलाबा, success and prelims program, current affairs program, सब कुछ, everything, whole shebang, you'll get in one program, this is the most comprehensive idea, remember, please get enrolled before 6th, do not wait for last date, क्योंकि limited number of seats से उससे पहले भी close हो सकता है, ठीक है, जल से जल इसको enroll किजिए, and do not forget to use the code, अगर आप ये code इस्तवाल नहीं करोगे, तो इस प्राइस पे नहीं मिलेगे, ठीक है, कंपनी का प्राइस 24,499 है, लेकिन जब आप चेक आउट करोगे, हमारी website हो, हमारा app हो, वहाँ पे, इस code को इस्तवाल करना है, Rahul Live, R-A-H-U-L, L-I-V, without any spaces, आपको ये प्राइस पे मिलेगा, ठीक है, right, do it, चले, आगे बढ़ते हैं, let's talk about the next convention, Abidjan convention, Abidjan convention, now where is this Abidjan, first thing, Abidjan convention में, Abidjan कहां पे है, और convention का उद्देश क्या है, ठीक है, Abidjan, you know, it is a city in Ivory Coast, Ivory Coast, what the divine, या फिर Ivory Coast की city है, अब Abidjan convention क्या चाहता है, Abidjan convention का उद्देश क्या है, Abidjan convention, और the convention for cooperation in protection, management, and development of the marine and coastal environment at the Atlantic coast, at the Atlantic coast, यानि कि अगर आप आफरिका की, आफरिका का मैप देखे, right, so, pardon my drawing, तो अगर हम लोग इस आफरिकन कॉंटिन, इसको आफरिकन कॉंटिनेट समझे, we are talking about this particular region, not this, ठीक है, इस साइट तो आपको मिलता है, यारि यह तो इंडियन ओशन है, यह तो इंडियन ओशन है, य Central African region में जो कंटिस आते हैं, जहाँ पे coast लगी हुई है, तो उस region के marine area को, marine environment को, marine organisms, marine flora fauna को बचाने के लिए particular convention आया, अगर हम लोग बात करें, marine environment इस particular zone में, जैसे कि मैंने आपको बताया कि Western African region, right, Western African region की बात करें, यहाँ पे आपको बहुत सारे resources मिलेंगे, marine resource मिलेंगे, इस particular region की जब हम लोग बात करेंगे, look at this particular region, जो मैं आपको अभिजान convention की बात करना था, अभिजान comes here, this is the ivory coast और कोते देवाय, this entire region becomes part, इसमें DRC भी है, ध्यान रकना है, छोटा सा coast इसका लगता है, यहाँ भी इस लिए, DRC is also part of it, इसलिए West African region, Central African region के बहुत सारे countries हैं, जै इसको रोकना है, इसको रोकना है, pollution, अगर आप development के लिए जा रहे हैं, तो pollution होगा, तो coastal ecosystem में यह सारी problems आती हैं, और यह convention इनी problems को रोकने की कोशिश करता है, abidjan convention, ठीक है, basically sustainable use of marine resources in this particular region, यह इनका उद्देश है, अभी फिलाल यहाँ पे 19 contracting parties है, जो अलग-अलग setup कर चुकी हैं, अगर हम लोग abidjan convention की बात करें, इस region में sustainable development, sustainable use of resources करने के लिए, इस convention को लाया गया था, अब इस convention की जो शुरुवात हुई थी, उसमें उन्होंने कुछ targets नहीं डाल आते हैं, लेकिन लेटर ओन इस convention के अंडर अलग-अलग protocols आ चुके हैं, जिसके तहत targets दियेगें, targets भी हैं, जिसके तहत कुछ rules and regulations बनें, abidjan में इनकी secretariat भी है, कि कोई देश इन चीजों को violate नह zone management इसके अलबर, प्रोटोकॉल बना है, sustainable mangroove management वे, in fact, यह काफी interesting है, mangroove management के लिए इनका protocol sign हुआ था, in a city called as Calabar, although यह जो प्रोटोकॉल से, अलग-अलग cities में sign हुए, तो उन cities के नाम भी हिनका protocol है, but I don't think they are very important, but Calabar, आपको क्यों बतारो, Calabar, it comes in Nigeria, तो यह एक बहुत ही important protocol है, which aims to protect specifically mangroves, अब यह mangrove क्या होते हैं, आपको बता है, mangrove, आपको मार्शी एरेस में जो trees, plants मिलते हैं, काफी productive ecosystems होते हैं, इंडिया में भी आपको सुंदरबंस मिलते हैं, तो mangroves को sustainably protect करने के लिए protocol आया था, in Calabar, इसके अलबा, protocol on environmental norms and standards, की gas exploration, oil exploration, आप कैसे करोगे sustainable explosion करनी है, इसके अलबा, protection and development of LBS, land-based sources, जो है, वहाँ से आपका pollution ना हो, इन sources को identify करें, और वहाँ से pollution को रोकें, इस तरह का भी protocol है, इसके अलबा, protocol for combating pollutions in case of emergency, जैसे oil spill हो गया है, या फिर कोई specific leak वगेरा होरी ocean में, तो उससे बचने के लिए भी protocols बने हुए, कि देश ए information share करेंगे, etc, right, so Abidjan convention के अंडर कई सारे protocols भी आये होए है, clear, so this was about the Abidjan convention, let's move on, आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं, Barcelona convention के बारे, Barcelona, कहा है Barcelona, Barcelona is in Spain, ठीक है, Barcelona comes in Spain, अब Spain मतलब, it is connected largely to Europe, लेकिन ये केवल Europe को convention नहींगे, ज्यान लगने आपको, ठीक है, जैसे मैं आपको Barcelona convention कहूंगा, it is actually convention for the Mediterranean region, Mediterranean region, क्योंकि Mediterranean region एक बहुत ही rich region है, यहाँ पे आपको oil मिलेगा, gas मिलेगा, बहुत rich marine resources यहाँ पे है, fisheries आपको मिलेगी, यहाँ पे, water-based resources, right, it is rich in biodiversity, इसके अलाब है, since we are talking about European side, अगर हम लोग Mediterranean की बात करेंगे, let me just show you, this is the Mediterranean region, यह है Mediterranean Sea, और यह party से Barcelona convention की, और यहाँ पे, specially, northern side में, let me just draw this, यह जो countries है, these are mostly responsible for climate change and global war, यानि कि mostly developed countries आपको यहाँ पे मिलेगी, जिसकी वैसे Mediterranean के उपर ही impact हो रहा है, although Mediterranean convention में आपको ध्यान रखना है, केवल European countries नहीं है, बहुत सारे, यह जो yellow countries आपको दिख रहे है, यह सारे European Union के भ यह भी European Union के countries है, लेकिन अगर आप southern side में देखो, these are also the members, ठीक है, यानि कि southern Mediterranean region में, और आपको eastern Mediterranean region के भी countries यहाँ पे भाग है, clear, अब उद्देश के है, जैसे कि मैं आपको बताया, rich biodiversity है Mediterranean में, लेकिन यहाँ पे exploitation भी होती है, developed European countries है, तो Mediterranean region को बचाने के लिए, वहाँ के environment को project करने के लिए, यह convention आया, जहाँ पे अलग अलग एक country साथ में आते है, sustainably इन resources को इस्तमाल करने के लिए, कब आया था यह convention, one of the oldest convention, it was finalized in 1976, Barcelona convention, it is also called as convention for protection of the Mediterranean Sea, in fact, इस से पहले, इस से पहले, एक ही साल पहले, United Nations Environment Program के ages के अंडर, एक plan बनाया था, इसको कियाते है, short map, Mediterranean action plan, so Mediterranean action plan के था, already Mediterranean को protect करने की मुहिम छड़ी हुई थी by UNEP, लेकिन उसके बाद, देश साथ में आये, और अभी फिलाल, यहाँ पे 22 contracting parties है, यूरप से तो है ही है, आपको आफरिका से भी यहाँ पे countries मिलेगी, और आपको एशिया से भी countries मिलेगी, 1996 में, in fact, 1976 में एक convention आया, 20 साल बाद, इन्होंने कुछ commissions, कुछ committees बनाएं, जैसे कि 1996 में, इन्होंने Mediterranean Commission for Sustainable Development बनाएं, जो आज भी देख रहा है, इस पडिवलोग convention की implementation को, इस convention के तहद भी कई सारे protocols आये हैं, इसके अलबा, इन्हों एक compliance committee भी बनाई हैं, कि सभी देश comply कर रहा है कि नहीं, with rules and regulations, with the protocols, नहां पे भी अलग-अलग protocols sign हुए हैं, convention आई मतलब इनकी भी जो convention हैं, conference of parties चलेगी, इनकी भी जो 20-22 लोग है, तो साला ना मिलेंगे, better करेंगे, बातचीत करेंगे, और इन्होंने भी अलग-अलग protocols बनाएं, at one point or the other time, पहला है protocol against dumping, इसको dumping protocol भी खहा जाता है, कि Mediterranean Sea में इसको रोग देना है, इसके अलबा, protocol concerning specially protected areas, यानि कि Mediterranean region में, जो marine protected areas है, marine national parks बनते हैं, तो उनके प्रती भी एक protocol बना हुआ है, in general combating pollution और साथ ही साथ, integrated coastal management, coastal zone management का भी एक protocol आया है, कि सभी जो भी Mediterranean के भाग है, जो भी इस convention के भाग है, अपने यहाँ पे coastal management, integrated coastal management करेंगे, ठीक कि कुछ protocols भी आया हुए, under the Barcelona convention, clear, let's move on, आगे बढ़ते और बात करते है, Nairobi convention के बार, Nairobi कहा आता है, where is Nairobi, where is Nairobi, Nairobi is in Kenya, right, तो Nairobi में एक convention आया, एक convention के वल सरकारों के बीच नहीं है, government से, इसमें civil society player से, private sector, सभी को साथ मिलाते हैं, for protection of the, for protection of the, Eastern African region, अभी आप देख सकते हो, यहाँ पे, कि Western Indian Ocean region भी कहा जाता है, इस पो, in short, WIO, Eastern African region, और यह जो Indian Ocean है, इसका Western भाग, ठीक है, तो यह है, जो country's है, जो region's है, वो यहाँ पे है, सावत आफरिका लेकर, पूरा आपका Horn of Africa, जो country's हाती है, Madagascar भी यहाँ पे भागे, जो नी रखना है, there is, there should be no confusion, कि इस पर्टिकुलर convention में, WIO बहुत बार इस्तवाल किया गया, इसका मतलब यह नहीं कि Western African, Western African region नहीं है, प्लीज रिमेंबर, this is actually the Eastern African region, but it is the Western Indian Ocean region, Indian Ocean का Western भाग, no confusion, clear, तो इस region में, protect करने के लिए convention आया, इस region के जो resources है, इस region के जो marine bodies है, जो भी oil आएगा, gas आएगा, explosion करेगा, सारी चीज़ सस्टेनेबली करनी है, इसके लिए यह particular convention आया, बहुत जरूरी convention, अब यहाँ पे आपको एक धान देना है, कि इसमें contracting parties कौन को है, अभी फिलाल यहाँ पे contracting parties, जो आपको Eastern African side map को मिलेंगे towards, towards this side, right, that is Kenya, Madagascar, Mauritius, Mozambique, Seychelles, Somalia, Tanzania, South Africa, यह सारी countries, इसमें, France is also a party, remember, France is also a party, मैं आपकोता है, कि Indian Ocean region में, France के भी, जैसे की, there is a reunion, La Reunion Island है, which belongs to the French, इसके जैसे, France is also party to this, In fact, इस particular convention में, कई सारे protocols भी आये हैं, इनके पास भी, इसे land-based sources से pollution अगर हो रही है, उसको रोकने के लिए protocol आया हुआ है, लेकिन, इनके कुछ specific projects चलते हैं, which is very important, इनका एक project है, बहुत ज़रूरी है, वायो sap project, Western Indian Ocean के लिए, strategic action program इन्होंने बनाया है, जहाँ पे activities on land, जैसे development, pollution, deforestation, इसको रोकना है, इसको control करना है, नायरोबिक convention के जो parties है, यहाँ पे, मदद मिलीगी अलग-अलग देशों को, ताकि sustainable development, sustainable technologies को evolve करे, right, in fact, इनकी जो funding आती है, इनकी भी funding आती है, global environment facility से, इन्होंने funding दी हुए convention को for implementation of the WIO SAP, WIO SAP project, ठीक है, in fact, हम लोग अगले class में, म जरूर चर्चा करने वाले हैं, we are going to talk about the international organizations, NGOs, IGOs, which are specifically connected to environment, इसमें we will talk about the GEF, बहुत ही important body है, global environment facility, global environment facility, it is connected to money, यह लोग funding देते हैं, अलग-अलग conventions, अलग-अलग protocols को, ताकि वो उनके जो भी agenda से, जो भी उनके targets से, aims, objectives उनको achieve करे, ठीक है, इसके अलवा, WIO SAP के अलवा, एक एक और भी project चल रहा है, नाइरोबी convention का, remember it is called as a sapphire project, sapphire, नाइरोबी conventions, sapphire project, कभी कबार सवाल ऐसे भी आहाते हैं कि, WIO SAP project किसका है, sapphire project किसका है, sapphire project basically capacity building की तरफ एक step है, नाइरोबी convention का, जहांपे policy level, institutional level reforms लाने के लिए मदद करते हैं, in the western ocean, western Indian ocean region, सरकार हो गई, अलग- जैसे कि मैंने आपको बताया, सरकारे तो हैं ही, private institutions है, NGO से, IGO से, सभी को साथ मिलाते हैं, for sustainably using the resources of the western Indian ocean region, clear, right, नाइरोबी convention, चली आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं, कार्टाएना convention के बारे, I am not talking about कार्टाएना protocol, please remember, we are talking about कार्टाएना convention, और मैं आपको पहले भी बताय था, कि जब भी कार्टाएना, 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 कार्टाएना आपको जो भी बोलना है, लेकिन नॉर्मली जी साइलेंट होता है, जैसे सदन अमेरिकन एक्सेट या फिर उनकी जो उनकी जो उनकी जो प्रनांसेशन उसमें, they do not pronounce G and J a lot, ठीक है, रहे तो इसले का वाइडर केरिबियन रीजन, so please remember, कार्टाएना कन्वेंशन इस कनेक्टेट टू विच रीजन, W, W, C, R, I would say, वाइडर केरिबियन रीजन, तो कार्टाएना कहां पर आता है, मेरा पहले जो बता है, कार्टाएना, कार्टाएना इन्दिया, एक सिटी है, इन कोलंबिया, इन सदान अमेरिका, यहाँ पे इन्होंने 1983 में ये कन्वेंशन लाया, 1986 में, ये फोर्स में आया, इनका उद्देश कहा है, जैसे कि मैं आपको बताया, कि वाइडर केरिबियन रीजन में, लाटिन अमेरिकान रीजन में, जो हम लोग, अगर हम लोग इस चीज़ को नदर अमेर करिबियन रीजन के बारे, यहाँ पे मरीन एन्वार्मेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए, मरीन एन्वार्मेंट को कंजर्व करने के लिए ये कन्वेंशन आया, ठीक है, अब आपको द्यान रखना है, इसके अंदर कॉंट्राक्टिंग पार्टी से बहुत सारी, no need to remember the parties, 26 20 contracting parties है, mostly जो छोटे-छोटे islands है, Caribbean islands होगे, Jamaica, Trinidad, Tobago, इस सारी उसके नदरे include है, Southern American countries include है, लेकिन आपको द्यान देने, कुछ countries है, जो इसके भाग है, contracting parties है, like UK, UK के भी बहुत सारे territories अभी भी है, UK हो गया, USA हो गया, France हो गया, Netherlands हो गया, ये भी काटाइना convention के भाग है, और इ specifically three protocols आया है, इनके तीन protocols बहुत जरूरी है, इनके, एक है oil spill protocol, इसको कहते ही है, oil spill protocol, लंबा चोड़ा नाम है, protocol for, protocol for, protocol and rules or regulations, whenever there is oil spill in this particular region, so oil spill protocol, एक और है SPA, SPA, special protected areas, protocol है यहाँ पर, इसके अलाबा, there is also LBS protocol, land-based sources, जो है, pollution के, उसको रोकने के लिए, एक protocol भी आया हुआ है, under this particular convention, ठीक है, इसको ध्यान दाखने है, clear, so Cartaina protocol, Cartaina Convention, pardon me, क्योंकि हम लोग पहले protocol बात कर चुके, that's why slip of tongue हो रहा है, Cartaina Convention, so do no confusion between Cartaina Convention and Cartaina Protocol, I hope कि आपको याद होगा, इस protocol को हम लोगोंने discussion किया हुआ था, right, with respect to biodiversity, CBD के लिए protocol आया था, CBD के अंडर, Cartaina, Nagoya, IG, Biodiversity, Targets, हम लोगोंने चर्चा की, right, चलिए, let's move on and talk about another convention, last convention बुदर है, Tehran Convention, Tehran, अब Tehran है कहाँ पे, मुझे लगता है कि बताने की जरूरत आपको नहीं है, Tehran comes in Iran, ठीक है, Iran, so यह convention इरान में sign किया था, 2003 में इसको finalize ही आगया, तीन साल बाद, जो भी requisite ratification थी, वो हो गई, उसके बाद 2006 से, 2006 से यह active हो गया, 2006 से convention force में आगया, अब यह जो convention है, किस region के लिए, Tehran Convention, related to, is related to what? It is related to the protection of Caspian Sea, Caspian Sea, ठीक है, Caspian Sea, please remember this particular thing, अब आप मुझे एक छोटा सा काम कीजएगा, मुझे कुछ बताईगा, I want some interesting information about Caspian Sea, तो मुझे कुछ specific चीज़े, Caspian Sea के बारे में, थोड़ा सा research करके, कमेंट में बताईगा, although मैं आपको थोड़ी सी ज़रूर बताऊंगा, कि Caspian Sea में, Caspian Sea के marine environment को protect करने के लिए, यह particular convention आया, अब Caspian Sea की जब हम लोग बात करते हैं, उसके location का हाथ है, देखिए, इस तरफ है Black Sea आपका, Black Sea, और यह है आपका Caspian Sea, right, Caspian Sea, Caspian Sea में, of course, Russia is a participant, Russia है, Kazakhstan है, Turkmenistan है, आपको, इरान मिलेगा, आपको, अजरबाइशान मिलेगा, तो अलग-अलग parties है यहाँ पे, ठीक है, मैं आपको बताएगा, तो थोड़ा सा, कुछ इसके बार में, इंट्रेसिंग इंफॉर्मेशन धोन निकाले है, और मुझे बताएगा, कमेंट सेक्षिन, so that, बाकी सभी को भी पताचले, please, authentic चीज़े बताएगा, ठीक है, right, अब यहाँ पे, इस region को कहा जाता है, इस वेरी रिच इन मरीन डाइवर्सिटी, लेकि आपको धान रखना है, और दो कैस्पेंसी छोटा सा एरिया है, एंट्लोस्ट एरिया है, it is, it is encircled from land, it is basically encircled from land, from all the sides, it does not have any opening, यानि कि किसी ओशन से ये connected नहीं है, लेकिन, यहाँ पे कुछ specific चीजे मिलते हैं, कुछ specific species मिलती हैं, जो एंडे में के इस region के लिए, जैसे की, एक है sturgeon, यहाँ पे अलग-अलग तरह की sturgeon मिलते हैं, इसको केते हैं, sturgeon, और इसकी भी काफी exploitation की जाती है, अलग-अलग प्रजातियां मिलती है, sturgeon की, तो यहाँ पे, it is the largest spawning ground for the sturgeons, as well as endemic Caspian seal, और इन दोनों प्रजातियां को बहुत ज़्यादा exploit कियाता है, इसके अलवा, यह जो region है, of course, it is rich in these resources, it is also threatened by some other things, Caspian Sea is also very much rich in oil and gas, तो यहाँ पे oil production, overfishing, shipping, यह सभी यहाँ पे threats है, और इनी major areas को, इनी major areas को, रोकने, इनी major threats को रोकने के लिए मैं कहूंगा, यह convention आया, और इस convention के तहर्थ, दो important भाग है, दो important areas है, एक तो pollution को reduce करना है, और दूसरा है, जो अलड़ी खराबी हुई है, मरी restore the things, जो इसके अलबा, इस particular convention में, तहरान convention में, अलग-अलग provisions है, जो भी parties है, मैंने आपको बता है, इस आपको बता है, इस आपार्टी, इरान इस अपार्टी, Kazakhstan, Russia and Turkmenistan, यह country से, और यही country से, Caspian Sea के जो neighbors है, तो मुझे यह भी बताए, comment section में, I am not exactly remembering, list में कर सकता हूं, ल इसकी के countries कौन से कौन से, ताकि इसकी भी तैयारी हो जाए, कई बार confusion होता है, जोड़े सवाल आ जाते है, Caspian Sea के surrounding countries मुझे बताएगा, जो यह है, और Black Sea के surrounding countries मुझे बताएगा, ठीक है, do that in the comment section, तो आपको totally तीन चीज़े बताने है, एक तो Caspian Sea के बारे में कुछ specific चीज की भी norms है, environmental monitoring, development कैसे करना है, यह सारी चीज़े यहाँ पर अभी फिलाल बनी हुए, ठीक है, तो मैंने आपको बताएगा, तेहरान convention is the final convention of our discussion, right, so this was the last part, miscellaneous part of our discussion, अगला जो क्लास होगा हमारा, वहाँ पर हम लोग, कुछ environment से जुड़े वे, international organizations, कुछ NGOs, IGOs के वारे में च series, right, so, जैसे की मैंने आपको बताया, इस पूरे discussion से आपको क्या याद रखना है, convention, convention की city, उसकी specific चीज़ क्या है, right, उसकी importance क्या है, उस particular area को focus करना है, इसके अलावा, again, since this is the last class for the convention, penultimate class for the series, but last class for the convention, आपको एक चीज़ ध्यान रखने है, कोई भी convention हो, अगर वो news का आगे है, अगर उसी conference of parties, अगरे चल रही है, etc., तो उसके ऊपर आपको focus करना है और उसको note कर लेना है, ठीक है, उसके वारे में देखना है, if we have missed out on something, but मुझे लगता है कि I have covered most of the important conventions, treaties and protocols in this particular, right, so, that is it in this particular session, in this class, so, have a good night's sleep and please remember, you have to stay safe and you have to stick to the schedule always, और अगर आप मुझे follow करना अचाते हैं, you can follow me on this particular ID, and please remember the date 6th, 6th October को नहीं भूलना है, 6th October आपरी डेट है, although मैं हमेशे आपरी डेट के लिए वेट मत कीजेगा, जो आपका form भी बरना है, कुछ भी करना है, आपरी तारीक पर आपरी तारीक तक वेट नहीं करना है, क्योंकि आपरी तारीक में बहुत लाइफ, र-A-H-U-L-L-I-L-I-V-E, ठीक है, तो इस चीज़ को आपको बुलना नहीं है, अलाइट, आइट, आइट, थाइट, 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 वाचिए वीडियो, जैहिंद, Study IQ IS, अब तयारी हुई, अफोरड़बल